जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पर। तो बच्चों, बात करते हैं tour Of Duty की। अभी tour Of Duty को लेकर कुछ भी अभी आधिकारिक रूप से कोई भी जानकारी सामने नहीं आई है। जो भी अभी तक आर्टिकल आया है tour Of Duty को लेकर, आज वो मैं आप लोगों को सारा का सारा पढ़कर और दिखाने वाला हूं कि उसके अंदर क्या-क्या अभी तक लिखा गया है और उसके अंदर क्या-क्या जानकारी दी गई है। लोगों का अभी अलग-अलग मानना है, कोई कुछ कह रहे हैं, कोई कुछ कह रहा है, लेकिन अभी पूरी जानकारी इसको लेकर नहीं आई है। जो भी अभी तक जानकारी आई है वो मैं आप लोगों को आज शेयर करने वाला हूं, तो वीडियो अंत तक जरूर देखना और बने रहना हमारे साथ। देखिए क्या है tour Of Duty का कंसेप्ट, जिसके तहत तीन साल के लिए सेना में होगी भर्ती। ये 2020 में पहले आइडिया आ चुका था, ये आज नहीं आया है, ये 2020 में आ चुका था, जिसको अभी तक लागू नहीं किया गया था। इसके अंतर्गत क्या होगा, सेना में भर्ती होने वाले युवाओं को सरकार तीन से पाँच साल के लिए सेना में जाने का मौका देगी। जो इसके मुख्य पॉइंट होंगे वो होंगे तीन से पाँच साल के लिए सेना में जुड़ेंगे युवा, और दूसरा ड्यूटी के बाद कॉरपोरेट जॉब कर सकेंगे, और तीसरा इससे हजारों करोड़ रुपए बचने की उम्मीद। सेना में जवानों की संख्या बढ़ाने और खर्च कम करने के लिए सरकार ऐसी योजना पर काम कर रही है जिसके तहत युवा तीन से पाँच साल के लिए अपनी सेवा दे सकते हैं। और इस प्रोसेस को क्या नाम दिया गया, अग्निपथ नाम दिया गया। अब युवा तीन साल नहीं, ये tour Of Duty तीन से पाँच साल के लिए लागू होगा, जिसमें कुछ युवा तीन साल के लिए और कुछ युवा पाँच साल के लिए आर्मी के अंदर अपनी सेवा देंगे। इस पूरी की पूरी प्रोसेस को tour Of Duty और अग्निपथ का नाम दिया गया है और इसके माध्यम से जाने वाले युवाओं को अग्निवीर के नाम से जाना जाएगा। ये tour Of Duty का कंसेप्ट नया नहीं है, पहले भी इसको ब्रिटेन और अमेरिका जैसे देश अपना चुके हैं। अब भारत भी इस कंसेप्ट को लेकर आने लग रहा है। अब बात करते हैं मेन पॉइंट की कि भारत में कैसा होगा tour Of Duty का प्लान। सरकार की ओर से कोई आधिकारिक जानकारी सामने नहीं आई है। हालांकि ऐसा बोला गया है कि तीन से पाँच साल तक के लिए युवाओं को भर्ती किया जाएगा। बताया जा रहा है कि शुरुआत में ये आर्मी में लागू किया जाएगा, बाद में इसको वायुसेना और नौसेना में भी लागू किया जाएगा। देखिए, इसको लेकर अभी पूरी कोई जानकारी नहीं है, कोई भी अपनी ओर से कुछ भी बोल रहा है। अभी थोड़ा इंतजार करिए और देखते हैं क्या-क्या इसको लेकर क्या रिपोर्ट सामने आती है और किस तरीके से लागू होगा।
और tour of duty के अंतर्गत जाने वाले जवानों को चाहे वो तीन साल के लिए जाएं, चाहे वो पाँच साल के लिए, लेकिन उनको पूरी ट्रेनिंग दी जाएगी और बाद में उन्हें तैनात भी किया जाएगा। हालांकि ऐसा नहीं है कि tour of duty के अंतर्गत जो युवा जाएंगे उनको ट्रेनिंग को कम कर दिया जाएगा, नहीं, ट्रेनिंग उनको कंप्लीट दी जाएगी। और इसके अंतर्गत अफसरों और सैनिकों दोनों की भर्ती होगी। कैसा होगा tour of duty, इस बारे में अभी ज़्यादा जानकारी सामने नहीं है। अभी ऐसा बताया जा रहा है कि स्टार्टिंग में सौ अफसरों और एक हज़ार सैनिकों के ऊपर TOD लागू हो सकता है। अभी देखते हैं क्या रिपोर्ट सामने आती है, क्या नहीं आती है। पच्चीस परसेंट युवा को तीन साल के लिए और पच्चीस परसेंट युवा को पाँच साल के लिए सेना में रखा जाएगा। बाकी पचास परसेंट युवाओं को स्थायी सेवा दी जा सकती है। और सेना में जो अफसर इस माध्यम से जुड़ेंगे उनका जो पे स्केल होगा वो भी बहुत अच्छा होगा। अस्सी से नब्बे हज़ार रुपये पे स्केल की बात की जा रही है यहाँ पर। और ये TOD का कंसेप्ट नवंबर 2020 में army chief general M M Naravane लेकर आए थे, जिन्होंने रक्षा मंत्रालय के सामने इसकी ब्रीफिंग भी की थी और बोला था कि युवाओं को ट्रेनिंग ऐसे दी जाएगी कि वो आगे जाके कॉरपोरेट सेक्टर में अच्छा कर सकें। देखिए ऐसा क्यों किया जा रहा है? कोरोना महामारी के कारण पिछले दो साल से लगभग कोई भी भर्ती नहीं हुई है, जिससे ये लगभग तीनों सेनाओं में मिलाकर एक लाख से अधिक पद खाली हैं। तो देखिए इससे क्या फ़ायदा होगा सरकार को? इससे सेना को हर साल हजारों करोड़ रुपए बचाने में मदद मिलेगी। रिपोर्ट के मुताबिक तीनों सेनाएं हर साल लगभग सवा लाख करोड़ रुपए पेंशन पर खर्च करती है। तो मेन मुद्दा ही यही है कि गवर्नमेंट पेंशन के खर्च को बचाना चाहती है, जो लाखों करोड़ रुपया पेंशन के रूप में चला जाता है। लेकिन इनको ये नहीं पता कि एक जवान को भर्ती होने में सालों लग जाते हैं, सालों की मेहनत लगती है। अब वो सालों की मेहनत करने के बाद एक साल आर्मी के अंदर ट्रेनिंग करेगा और उसको सिर्फ रखा जाएगा तीन साल के लिए, नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होने वाला। क्योंकि TOD जो प्रस्ताव आया है इसको एक बार इतने बड़े लेवल पर बड़े लेवल पर चलाना बहुत मुश्किल है। अभी ये अंडर ट्रायल चलेगा, जैसे इसके रिजल्ट रहेंगे बाद में इसको वैसे ही लागू किया जाएगा। तो आप बच्चे टेंशन मत लीजिए, अपनी तैयारी रखिए। और अभी TOD को लेकर सिर्फ इतनी ही जानकारी सामने आई है। जैसे भी आगे कोई जानकारी सामने आएगी, कोई भी अपडेट आएगी, सबसे पहले आप लोगों के साथ उसको शेयर किया जाएगा। तो बच्चों जो चैनल पर नए थे वो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक करना और इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जय हिंद।